राम राम किसान भाईयो आपका स्वागत है आपके अपने चेनल दव फ्यूचर फार्मिंग में आज हम बात करेंगे आलू की खेती वे ग्यानिक रूप से कैसे की जाती है और बात करेंगे आलू की खेती में कम से कम लागत में अधिक से अधिक उत्पादन के से प्राप्त करें और बात करेंगे कि आलू की खेती में हमें इसी कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए जिससे कि हमारी आलू की उपज में कमी नहीं आए इसलिए किसान भाईयो इस वीडियो को सुरू से आखरी तक जरूर देखना और इस वीडियो को लाइक करके चेनल को सस्क्राइब कर लेना और इस वीडियो का अपने उन सारे दोस्तों को सेर कर देना जो आलू की खेती करते हो या करना चाहते हो तो आईए बात करते हैं आलू की वेग्यानिक खेती पर जिसमें हमारा सबसे पहला पॉइंट है खेती का समय वेशे तो किसान भाईयो आलू की खेती जलवायू के अनुसार वर्स भर की जाती है लेकिन मेदानी भागो में इसकी बुवाई नवंबर के महने में की जाती है लेकिन आलू की बुवाई के लिए उची समय की बात करें तो अक्टूबर के अंतिम सप्ता से लेकर नवंबर के जूतिय सब्ता तक इसकी बुवई कर देना चाहिए जिससे कि हमारा उत्पादन बहुत ही अच्छा होता है उसके बाद हमारा दूसरा पॉइंट है म्रदा किसान भाईयो आलू की फसल म्रदा के अंदर कंद के रुप में पकने वाली फसल है इसलिए आलू की खेती के लिए काली दोमट, सिल्ट डोमट, लाल रेतीली या पीली मिट्टी बहुत ही अच्छी मानी जाती है जिस म्रदा का पी एच मान 5 से 6 के बीच में होना चाहिए उस म्रदा में आलू की बहुत ही अच्छी व्रद्धी होती है और हमें आलू के खेती के लिए म्रदा का चेयन करते समय ध्यान रखना चाहिए कि हम जिस खेत का चेयन कर रहे हो वहाँ पर जल भराओ की समस्या नहीं होना चाहिए उसके बाद हमारा अगला तीसरा पॉइंट है खेत की तैयारी किसान भाईयो आलू के अच्छे अंकुरन के लिए हमें खेत की पहली जुताई मिट्टी बलटने वाले हल से कराना चाहिए उसके पस्चात हमें सामाने हल से एक से दो जुताई कराना चाहिए उसके पस्चात हमें खेत को पाटा लगा कर समतल करा देना चाहिए और खेत में क्यारियों का निर्मान करना चाहिए किसान वायों क्यारियों के बारे में हम आगे विस्तार से बात करेंगे उसके बाद हमारा अगला चोथा पॉइंट है खाद एवं उर्वरक किसान वायो जैसे कि आपको पता होगा कि आलू एक अधिक खाद चाने वाली फसल है जिसमें आलू की व्रद्धी एवं पोधे की व्रद्धी के लिए अधिक खाद की आउसकता होती है जिसमें हम जेविक खाद के रूप में गोबर या कमपोस्ट की बात करें तो 200 क्विंटल प्रती हेक्टेर की दर से हमें गोबर या कमपोस्ट की आउसकता होती है वही पर हमें 5 क्विंटल खली भी खेत में छिड़काव करना चाहिए जिसमें हम सरसो अरंडी या नीम की खली का उपयोग कर सकते है उसके बाद हम कुछ रासाइनिक खादो की बात करते है तो उसमें हमें 120 से 1500 कुमितल नतरजन, 80 से 100 किलो फासपोरस, 100 से 110 किलो पोटास की हमें प्रती हेक्टेर की दर से आउसकता पड़ती है इसका छिड़काव करते समय हमें किसान भाईयो मुख्य रुप से ध्यान रखना चाहिए कि इसे आलू की फसल पर हातों से छिड़काव नहीं करना चाहिए जिस तरह हम घ्याओ या धान की फसल में करते हैं क्योंकि इससे हमारे आलू का पोदा छती हो जाता है इसलिए हमें रासाइनी खादों को क्यारियों में डालना चाहिए जिसमें किसान भाईयों हमें गोबर की खाद, खली और फासपोरस को आकरी चुदा के पहले ही खेत में चिड़काव करदेना चाहिए। उसके बाद किसान भाहियो हमारे अगला पाच्वा पौइंट है उननत किसमे वेसे तो किसान भाहियो अलग अलग छेतर के हिसाब अलग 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 अननत किसमे होती है। लेकिन सबसे अधिकतर और सबसे अधिक छेत्रों में पाई जाने वाली किस्मों के बारे में मैं आप को बताने वाला हूँ, जिसमें कुफरी अलंकार, कुफरी थार्द 3, कुफरी चंद्रमुकी, कुफरी पुकराज, कुफरी असोखा, कुफरी जवार और LR 110, इन किस्मों का उत्पादन 300-300 कुंटल प्रती हेक्टियर की दर से होता है जिनका आप चैन करकर अपने खेत में बुवाई कर सकते हो किसान भाईयो आपने अभी तक अगर वीडियो को लाइक नहीं कराया तो फ्लीज वीडियो को लाइक कर दीजी क्योंकि बड़ी ही मेहनत लगती है ऐसे वीडियो बनाने में जिसमें हमें 25-35 ग्राम तक का कंद बुवाई के लेना चाहिए और एक आलू में 2-3 अंकुरण होना चाहिए और ध्यान रखना चाहिए कि हम जिस कंद का या जिस बीज का चैन कर रहे हो वह सुकड़ा हुआ या कोई रोग से छती ग्रस्त नहीं होना चाहिए उसके बाद हमारा अगला छटवा पॉइंट है बीज उपचार किसान भाईयो आलू के बीजो को उपचारित करने से पूर्वा हमें आलू के बीजो को भंडारित कक्छ से 2-3 दिन पूर्वा ही निकाल कर छायादान इस्थान पर खुले इस्थान पर रख देना चाहिए उसके परचात 2-3 दिन होने पर हम स्ट्रेप्टो साइकलिन 0.1 प्रतिसत या कारवेंडा इंजीम 0.1 प्रतिसत या थायरम 2 ग्राम प्लस 22 वन ग्राम को प्रती लिटर पानी के साथ मिला कर हमें बीजो को उपचारित करना चाहिए जिसके लिए हम दो तक्निकों का उप्योग कर सकते हैं जिसमें हम सबसे पहले बेड बना कर बुवई कर सकते हैं और दूसरा सीड्रिल द्वारा जिसमें कि बुवई के साथ साथ आटोमेटिक बेड भी बन जाते हैं जिसमें हम सबसे पहले pointer पर बात कर लेते हैं कि बेड बनाना अगर आप मजदुरोजवारा खेत में बुवई करते हो तो आपको बेड बनाना पड़ेंगे जिसके लिए आप क्यारी से क्यारी की दूरी 40-45 cm और पोदे से पोदे की दूरी 20 cm रखकर हमें खेत में बुवई करा देना चाहिए जिसमें किसान भाईयों हमें मुक्य रुप से ध्यान रखना चाहिए कि बेड बना रहे हो तब हमारे खेत में उचित नमी रहना चाहिए जिससे हमारे बेड बहुत ही अच्छे तरीके से बनते हैं किसान भाईयो आप इस तरीके से बेड बनाकर बुवई कर स सकते हो उसके बाद हमारा अगला आठवा पॉइंट है सिचाई जैसे कि किसान भाईयों में आपको पूर्व में अभी ही बताया कि आपको खेत में चीत नमी बनाकर बेडों का निर्मान करना चाहिए जिसके हम उचीत नमी के साथ बुवई करेंगे तो हमें प्रथम सिचाई क करते रहना चाहिए और सिचाई करते समय हमें मुख्य रुप से एक बात का ध्यान रखना चाहिए कि जब हम सिचाई कर रहे हो उस टाइम पर हमारी सिचाई का जल आलू के पोधे की जड़ों तक नहीं पहुचना चाहिए किसान भाईयों आप अपने खेत की क्यारियों का न किसान भाइउ हमें बुवाई के 20 से 30 दिन के अंदर में खर्पतवार को मजदुरों द्वारा निजन्तिरित कर लेना चाहिए, अगर आपके छेतर में मजदुरों की कमी हो तो आप कुछ कर्पतवार नासी का भी उप्योग कर सकते हो जिसमें आप आलू की बुवाई के तुरंत बाद खेत में खर्पतवार नासी का चिड़काव कर सकते हो जिसमें आप मेंटरी ब्यूजिम 70% या पेंडी मेथालीन 30% का चिड़काव आपको बुवाई के तुरंत बाद कर देना चाहिए किसान भाईयो देहान रखे कि इस दावका चिड़काव आलू की फसल के उपपर नहीं करना है बुवाई के दो दिन के अंदर हमें इस खर्पतवार नासी को चिड़काव कर दिना चाहिए जिससे के हमारे खेत में दो मेने तक खर्पतवार नहीं उगता है उसके बाद हमारा अगला दस्वा पॉइंट है पॉद सन्रक्षन, कीट या रोग नियंतरन वेशे तो किसान भाईयो आलू की फसल पर कई प्रकार के रोगों का प्रकॉप होता है लेकिन आज के वीडियो हम इस्प्रे सेडूल पर बात करेंगे जिसमें आप पताएगा सेडियोल के हिसाब से आप पगर छिड़काओ करते हो तो आपके खेत में कोई भी रोग नहीं आएगा जिसमें किसान भाईयो आपको बुवई के 15 दिन के पस्चात पहला इस्प्रे मेनको जेब से करना है वही दुसरा इस्प्रे भी मेनको जेब से करना है 15 दिन बाद और तिसरा इस्प्रे उसके 15 दिन बाद करना है जिसमें आप बुवई के बाद 15-15 दिन के अंतराल पर मेनको जेब का 2 ग्राम कप छिड़काओ प्रती एक टियर के दर से करना है उसके पश्चात किसान वही कुछ रोग कीटों के कारण होते हैं जैसे रश्यूसक मखी, सफेद मखी, इन मख्यों के कारण पोधा चतिग्रस्त होता है और पोधे पर कई रोगों का आकरमन होता है जिसके नियंतरन के लिए आप बुवई के पश्चात 40-45 दिन होने पर किसान वही के खेत में अगर कीट रस चूसक या अन्य कीट नहीं भी दिख रहे हो जब भी हमें खेत में बुवई के 40-45 दिन होने पर हमें खेत में इन दो दवाओ का चिड़काव कर देना चाहिए किसान वही आपको आलू के खेती में लगने वाले रोग एवं कीटो के बारे में पूर्ण वीडियो चाहिए तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर दीजे मैं जल्दी से जल्दी आलू की भसल पर लगने वाले रोग एवं कीटो पर एक पूर्ण वीडियो बना दूँँग उसके बाद हमारा अगला ग्यारवा पॉइंट है अलू की खुदाई किसान भाईयो वेसे तो अलू की फसल सामान्यत 90-100 दिन होने पर पूर्ण रूप से पक जाती है जब इसकी आप खुदाई कर सकते हो लेकिन आपको यह ध्यान रखना है कि खुदाई के 10 दिन पूर्व हमें खेत में सिचाई को रोक देना चाहिए मतलब कि आप जब आप आकरी सिचाई करोगे उसके 10 दिन के पस्चात खेत में अलू को उखाड सकते हो किसान भाईयो अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब कर लो और इस वीडियो को अपने सारे दोस्तों को सेर कर दो इसके बाद बाद कर लेते हैं हम उपज पर अगर किसान भाईयो आप मेरे दोरा बताई गए वेग्यानिक खेती करते हैं तो मैं आपको दावे से कह सकता हूँ कि आप 300-300 कुंटल प्रती हेक्टियर की दर से आलू का उटपदन ले सकते हो तो किसान भाईयो यह थी आलू की वेग्यानिक खेती अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब कर लो और इस वीडियो को अपने सारे दोस्तों को सेर कर और वीडियो के नीचे एक अच्छी सी कमेंट भी कर दो